भारत में वर्ण व्यवस्था प्राचीन काल से, प्राचीन समय से ही चली आ रही है। तब आ, समाज को चार वर्गों में विभाजित किया गया था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। लेकिन ये जो विभाजन था वो मनुष्य के कार्यों के आधार पर कर्म प्रधान था। जैसा कर्म करता था उस आधार पर उसे उस वर्ग में रखा जाता था। लेकिन आ, समय बदलता गया और समय के साथ-साथ लोगों के जो कार्य हैं वो भी पैतृक होते चले गए, या मैं ये कहूँ कि उन्होंने अपने पैतृक व्यवसाय को ही अपना लिया। और इसी कारण से फिर जो वर्ण का विभाजन या मैं कहूँ कि जो जाति का विभाजन है वो कर्म के आधार पर ना होकर आपके जन्म के द्वारा ही निर्धारित हो गया या जन्म के आधार पर ही निर्धारित होना शुरू हो गया। और पहले ये चीज़ें नहीं थी, आपस में सबका रक्त संबंध, खान पान, रहन सहन, ये सब में एकजुटता थी। लेकिन जैसे जैसे जब कर्म के आधार पर ना होकर जो विभाजन है वो पैतृक आधार पर होने लगा, तो समय के साथ साथ चीज़ें भी बदलती गई और जन्म के आधार पर जाति का निर्धारण किया जाने लगा और कुछ जो जातियां हैं फिर वो पिछड़ती चली गईं आर्थिक रूप से और सामाजिक रूप से भी। और स्वतंत्रता के बाद फिर कुछ प्रयास किए जाने लगे और इन जातियों को कुछ सुविधाएं भी दी गईं, जिसके आधार पर, जिन नीतियों और जिन कानूनों के आधार पर या दी जाने वाली सुविधाओं के आधार पर इन जातियों को थोड़ा सा सामाजिक स्तर पर और आर्थिक स्तर पर भी ऊंचा उठाने का प्रयास किया गया। और अभी हम वर्तमान समय में देखेंगे तो इनकी स्थिति में काफ़ी सुधार जो है वो हो चुका है। तो इन्हीं पिछड़ी जातियों को हम अनुसूचित जाति के नाम से जानते हैं। आइए, हमने जो बात की थी जनसंख्या संगठन के विषय में, तो इस आधार पर हम जाति के आधार पर विभाजन देखते हैं। पहला होता है अनुसूचित जाति और दूसरा अनुसूचित जनजाति। तो हम भारत में इनकी क्या स्थिति है, कहाँ पर इनका संकेंद्रण अधिक है, कहाँ पर कम है, इन सभी बातों में चर्चा करते हैं।
तो अनुसूचित जो जाति है, इनके संकेंद्रण की जो प्रवृत्ति है, चूँकि ये कृषि और उससे संबंधित अन्य कार्यों में अधिक लगे हुए होते हैं, इसी कारण से इनका जो फैलाव या मैं कहूँ संकेंद्रण जो है वो हमें मैदानी क्षेत्रों में अधिक देखने को मिलता है हमारे भारत देश में। और इसमें भी प्रमुख रूप से हम देखें तो उत्तर प्रदेश, पंजाब है, हरियाणा है, बिहार है, पश्चिम बंगाल है, यहाँ पर हमें इनका जमाव जो है वो अधिक देखने को मिलता है। और साथ ही नगरीय क्षेत्रों की अपेक्षा इनकी संख्या जो है वो ग्रामीण क्षेत्रों में अधिक होती है या अधिक देखने को मिलती है। अब हम बात करते हैं इनका जो प्रादेशिक वितरण है, भारत में प्रादेशिक वितरण किस तरह का है, तो इसमें हम तीन स्तर पर इसे विभाजित करेंगे: सर्वाधिक संकेंद्रण वाले क्षेत्र, मध्यम संकेंद्रण वाले क्षेत्र और निम्न संकेंद्रण वाले क्षेत्र। तो पहले हम बात करते हैं सर्वाधिक संकेंद्रण वाले क्षेत्रों के विषय पर। ये जो सर्वाधिक जो जमाव है अनुसूचित अनुसूचित जाति का, वो यदि हम राज्य स्तर पर देखें कि किन राज्यों में इनका जमाव अधिक है, तो मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश और बिहार में इनकी संख्या जो है वो सबसे अधिक देखने को मिलती है। लेकिन अगर हम जिला स्तर पर बात करें तो उसमें हम देखेंगे कि बिहार का जो कूच जिला है और पश्चिम बंगाल का जलपाईगुड़ी, ये दो जिले जो हैं यहाँ पर अनुसूचित जाति की संख्या सबसे अधिक देखने को मिलती है। और वो भी कितनी है, कुल जनसंख्या का आ, मतलब इन क्षेत्रों में जितनी जनसंख्या मिल रही है उसका लगभग 75 प्रतिशत उनकी 75 प्रतिशत जो जनसंख्या है वो इन दो जिलों में ही देखने को मिलती है। अब हम यहाँ पर फिर बात करते हैं, तीसरा स्थान जो है वो आपका उत्तर प्रदेश का मिर्ज़ापुर जिला है, जहाँ पर लगभग 32.6 परसेंट जनसंख्या निवास करती है। फिर हम बात करते हैं क्रमशः चौथे स्थान पर राजस्थान का गंगानगर जिला आता है, जहाँ पर 29.0 परसेंट अनुसूचित जाति की जनसंख्या मिलती है। फिर हम बात करते हैं पांचवें स्थान पर है जम्मू कश्मीर का जम्मू जिला जो है, और यहाँ पर हमको 28 परसेंट अनुसूचित जाति की जनसंख्या मिलती है। कुल जनसंख्या में अनुसूचित जाति की जनसंख्या का 28 प्रतिशत यहाँ पर निवास करता है।
अब हम मध्यम स्तर के जो संकेंद्रण वाले क्षेत्र हैं उनकी बात करते हैं। तो उसमें प्रमुख रूप से आपका है पंजाब, फिर आ गया गुजरात, फिर राजस्थान है, हमारा छत्तीसगढ़ है, महाराष्ट्र, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। ये ऐसे राज्य हैं जहाँ पर अनुसूचित जाति का मध्यम स्तर पर संकेंद्रण या जमाव देखने को मिलता है। फिर हम बात करते हैं निम्न संकेंद्रण वाले क्षेत्रों की। तो निम्न संकेंद्रण वाले जो क्षेत्र हैं वो कौन से हैं? हिमाचल प्रदेश है, जम्मू कश्मीर, असम, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और केरल। ये ऐसे राज्य हैं जहाँ पर अनुसूचित जाति की जनसंख्या का बहुत कम जमाव देखने को मिलता है। और भी हम निम्नतम मतलब बहुत नॉमिनल जो जनसंख्या मिलती है उसमें प्रमुख रूप से है आपका जो हमारे भारत के पूर्वोत्तर राज्य हैं। पूर्वोत्तर राज्यों में भी प्रमुख रूप से अरुणाचल प्रदेश है, मणिपुर, मेघालय, नागालैंड, मिजोरम और केंद्र शासित प्रदेश में हम लक्षद्वीप की बात करेंगे तो यहाँ पर हम देखते हैं कि अनुसूचित जाति की जनसंख्या जो है वो एकदम नगण्य देखने को मिलती है। और कारण इसका ये है कि यहाँ पर अनुसूचित जनजाति या शेड्यूल्ड ट्राइब्स का जो है वो वर्चस्व है या इनकी जो जनसंख्या है वो सबसे अधिक देखने को मिलती है। अब हम बात करते हैं कि ये जो जनजातियां हैं, हम 2001 जनगणना के अनुसार देखें तो भारत की लग भारत की कुल जनसंख्या जो है उसमें लगभग 16.16 करोड़ जनसंख्या एससी पॉपुलेशन की हमको अनुसूचित जाति की जनसंख्या की देखने को मिलती है, जो कुल जनसंख्या का आपका सोलह दशमलव दो छः प्रतिशत था 2001 जनगणना के अनुसार। अब हम आ, हमने जैसे बात की थी कि समय के साथ साथ इन्हें विशेष संरक्षण प्रदान किया गया और संवैधानिक रूप से भी इन्हें संरक्षण प्रदान किया गया, सुरक्षा प्रदान की गई, इनके लिए कुछ विशेष नीतियाँ और कानून बनाए गए इन जातियों को, इन पिछड़ी जातियों को समाज की मुख्य धारा में शामिल करने के लिए या इनके विकास के लिए। और इन जो ये जो उपाय किए गए हैं इसके माध्यम से अभी वर्तमान में अब इनकी स्थिति में बहुत अधिक सुधार हो चुका है और ये राष्ट्र के विकास में या ये जनजातियां खुद विकास के नए-नए आयाम जो हैं वो रच रही हैं या नए आयाम तक पहुंच चुकी हैं।
अब हम बात करते हैं, अ, एसटी पॉपुलेशन की, या जिसे हम शेड्यूल्ड ट्राइब्स या अनुसूचित जनजाति जनसंख्या कहते हैं। भारत में अनुसूचित जनजाति जनसंख्या हम उसे कहेंगे, हाँ, जिनके पूर्वज, जिन जनजातियों के पूर्वजों को जो पाश्चात्य, अ, देश के निवासी या हम जिसे अप्रवासी कहते हैं, अ, ये जो अप्रवासी प्रजातियां हैं, इन्होंने किसी, अ, किन्हीं भी प्रकार के जो वनांचल हैं या किसी पठारी क्षेत्रों की ओर खदेड़ दिया था, तो ये जो जनजाति है वो, अ, ट्राइब्स जनजाति या अनुसूचित, अ, अनुसूचित जनजाति के नाम से जानी जाती है। और ये जनजातियाँ चूँकि, अ, शुरुआत से ही वनांचलों में या पठारी क्षेत्रों में, पर्वतीय क्षेत्रों में रहीं, इसलिए, अ, इनका पर्यावरण के प्रति, अ, जो है बहुत गहरा संबंध था और वो चूँकि कृषि कार्य में ही संलग्न थी और कृषि के लिए उन्हें बहुत अधिक हम ये कह सकते हैं कि उपजाऊ भूमि या समतल भूमि भी नहीं मिल पाई। इस कारण ये नए-नए, अ, जो कृषि की, म, कृषि की जो नई पद्धतियां हैं उन्हें अडॉप्ट नहीं कर पाई और प्राकृतिक रूप से ही, अ, जो कृषि कार्य करने में ये अधिक विश्वास रखती हैं, या हम ये कहें कि ये उससे ही, अ, जुड़ी रहीं। तो हम बात करते हैं कि, अ, इनकी क्या विशेषताएं होती हैं अनुसूचित जनजाति की। हम देखते हैं, अ, ये चूँकि हमने पहले भी बात की कि ये पठारी क्षेत्रों में, आ, या दुर्गम वन क्षेत्रों में निवास करते हैं, तो ये, आ, समाज की मुख्य धारा से थोड़े अलग-थलग होते हैं। चूँकि, आ, ये, वो, आ, हम ये कह सकते हैं कि रिमोट एरिया जिसे जहाँ तक नहीं पहुँचा जा सकता, बहुत सुविधाजनक रूप से जहाँ तक पहुँच नहीं होती, उन क्षेत्रों में ये निवास करते हैं। इसलिए ये आधुनिकता से एकदम अलग होते हैं, आधुनिकता से इनका परिचय नहीं होता और प्रकृति से इनका बहुत गहरा संबंध जो है वो होता है। या हम ये भी कह सकते हैं कि ये प्रकृति को ही अपना ईश्वर मानते हैं। आ, इनकी एक अलग, यदि हम सांस्कृतिक रूप में देखें तो इनकी अलग, आ, भाषा होती है, जनजाति भाषा होती है जिसे ये बोलते हैं। आ, समाज में भी, जिस समाज में, जिस, आ, जिस जनजाति समाज में ये रहते हैं, इनका एक अलग रहन-सहन होता है, आ, इनकी अलग सामाजिक रीति रिवाज होती है, खान-पान होता है, आ, या अलग सामाजिक दशा जो है अन्य समाज से इनकी बिल्कुल भिन्न होती है।
इनकी और अलग विशेषता की हम बात करें तो ये पुराने एकदम पुराने ढंग से कृषि कार्य करते हैं या प्राथमिक कार्यों में ही लगे रहते हैं, जिसमें प्रमुख रूप से कंदमूल या फल फूल एकत्र करना है, शिकार करना है, मछली पकड़ना है या कृषि भी कार्य करेंगे तो ये झूमिंग कृषि करते हैं। किसी एक स्थान पर इन्होंने कृषि का कार्य किया, वनों को साफ करके, वनों को जलाकर, फिर कुछ समय बाद वहाँ पर भूमि की उत्पादक क्षमता कम हो जाती है। इसके बाद ये दूसरे क्षेत्र की ओर स्थानांतरित हो जाते हैं, जहाँ पर इन्हें कृषि के अनुकूल भूमि मिलती है और वहाँ पर ये वनों को साफ करके वहाँ कृषि करते हैं। तो कृषि भी कार्य करते हैं। तो अधिकतर जो जनजाति जनसंख्या है वो झूमिंग कृषि का कार्य करती है। अब चूँकि हमने कहा कि ये एकाकी जीवन व्यतीत करते हैं, चूँकि दुर्गम क्षेत्रों में रहते हैं, इसलिए ये अन्य जो सामाजिक जीवन, सामान्य जीवन जी रहे क्षेत्र रहे लोगों से इनका जो जीवन है एकदम अलग-थलग होता है और एकांकी रूप में ही ये जीवन व्यतीत करते हैं। अब हम बात करते हैं अनुसूचित जनजाति के प्रादेशिक वितरण की। तो अनुसूचित जाति की तरह जनजाति का भी हमें आ, सभी जगह एक समान संकेंद्रण हमारे देश में नहीं मिलता है। कुछ अलग-अलग जो क्षेत्र हैं इनके जमाव के या इनके संकेंद्रण के, वो हम देखते हैं। तो पहला जो है आपका उत्तर और उत्तर पूर्वी प्रदेश है। उत्तर और उत्तर पूर्वी प्रदेश में हम देखेंगे कि यहाँ पर सघन जनजातीय क्षेत्र है। यहाँ पर जितनी भी जनजातियाँ मिलती हैं भारत देश में, उनका सर्वाधिक जमाव जो है वो उत्तर और उत्तर पूर्वी क्षेत्र में देखने को मिलता है। इसमें भी हमने भी थोड़ी देर पहले ही बात की थी, जो आपका उत्तर पूर्वी क्षेत्र है भारत का, आ, मतलब हम ये कहें कि जो जितने भी पूर्वोत्तर राज्य हैं वहाँ पर सर्वाधिक जनजाति जनसंख्या मिलती है, जिसमें प्रमुख रूप से आपका असम है, मेघालय है, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम है। यहाँ पर सबसे अधिक जनसंख्या मिलती है और यहाँ की कुल जनसंख्या का लगभग 80% जो है वो जनजाति जनसंख्या का है या निवास करता है। इसमें भी हम देखें कि यहाँ पर ऊंचा प्रतिशत क्यों मिल रहा है, मतलब सर्वाधिक संकेंद्रण क्यों मिल रहा है यहाँ पर जनजाति का, क्योंकि यहाँ पर हम देखेंगे जो पूरा पूर्वी क्षेत्र है या हम पूर्वी राज्यों की जब बात कर रहे हैं तो हिमालय रेंज जो है, अराकान योमा पर्वत श्रेणी जो फैली हुई है, तो ऊंचे-ऊंचे पर्वत हैं और वन आच्छादित क्षेत्र हैं, जिसके कारण यहाँ पर ये हमारी जो सामान्य भारत देश की जो भूमि है उससे थोड़े अलग थलग हैं, एकाकी जीवन व्यतीत कर रहे हैं और इन जनजाति जनसंख्या की एक अलग जो है वो मान्यताएँ हैं। अब इसमें भी मुख्य रूप से हमको मिलती है गारो है, उफला है, अगामी है, नागा है, लुशाई जनजाति है और मिकिर जनजाति प्रमुख रूप से इन क्षेत्रों में हमें देखने को मिलती है। ये जो जनजाति है ये आ, हम कह सकते हैं या माना जाता है कि जो मंगोलायट प्रजाति है उसके ही अवशेष हैं। फिर हम देखेंगे जो उत्तर भारत है, हमारा पूरा उत्तर भारत है, उसमें हम पूर्वी कश्मीर से लेकर चले जाएं जो उत्तर प्रदेश का हमारा तराई क्षेत्र है, हिमाचल प्रदेश है और जम्मू कश्मीर तक पूरी जो है जनजातियां फैली हुई हैं। ये हम तालिका से भी देख पा रहे हैं और इस तालिका के माध्यम से हम अध्ययन करते हैं कि इस उत्तर और उत्तर पूर्वी क्षेत्र में हमको किस राज्य में या किस क्षेत्र में कौन सी जनजातियां देखने को मिलती हैं।
अनुसूचित जनजाति के उत्तरी और उत्तर पूर्वी प्रदेश में फैलाव की यदि हम बात करें तो ये तालिका से आपको स्पष्ट हो रहा होगा। इसमें हम क्षेत्र और जनजातियों की बात कर रहे हैं। तो हम देखते हैं जो क्षेत्र है जहाँ पर सुबनसिरी नदी के पश्चिम वाला जो क्षेत्र है वहाँ पर हमें जो जनजातियां हैं वो मुख्य रूप से आका, उफला, मोरी, गुरुंग व अपातानी जनजातियां मिलती हैं। दूसरे नंबर पे हम देखते हैं दिहांग नदी घाटी वाला जो क्षेत्र है वहाँ पर गलोंग, मिनीपोंग, पासी, पदम और पांगी जनजातियां मिलती हैं। दिबांग व लोहित नदी घाटियों में पिश्मी जनजाति प्रमुख रूप से निवास करती है। चौथे नंबर पर हम देखते हैं जो पूर्वी क्षेत्र है वहाँ पर द्विगारी मेजू जनजाति मिलती है। फिर है नेक्स्ट पश्चिमी क्षेत्र। पश्चिमी क्षेत्रों में प्रमुख रूप से चुलीकाटा और बेलजियास जनजाति निवास करती है। सुदूर पूर्व में देखें तो यहाँ पर खामती व सिंगपो जनजाति मिलती है। पटकोई श्रेणियों की घाटियों में नागा जनजाति मिलती है। मणिपुर और मेघालय राज्यों में कुकी, लुशाई, लखेर, चीन, खासी और गारो जनजातियां निवास करती हैं। सिक्किम व दार्जिलिंग के उत्तरी भागों में लेप्चा जनजाति मिलती है और तराई क्षेत्र में हम देखें तो पारू, भोक्सा, खासा, भोटिया, भुइया, मांझी, चेरी, राजी, बेजर व खरधार जनजातियां निवास करती हैं।
अब दूसरा हो गया, आ, ये तो सर्वाधिक संकेंद्रण जो हमको उत्तर और उत्तर पूर्वी क्षेत्र में देखने को मिला। दूसरा प्रदेश है मध्यवर्ती प्रदेश, जहाँ पर हमें मध्यम संकेंद्रण कह सकते हैं या इन जनजातियों का दूसरा जो जहाँ पर संकेंद्रण या जमाव कहेंगे वो मध्यवर्ती प्रदेश में हमको देखने को मिलता है। और इस मध्यवर्ती प्रदेश में भी हम बात करेंगे तो हमारा मध्य प्रदेश हो गया, छत्तीसगढ़ है, राजस्थान है, दक्षिणी उत्तर प्रदेश है, गुजरात है, बिहार है और झारखंड। उसके साथ साथ उड़ीसा राज्य जो है, जहाँ पर हमें प्रमुख रूप से जनजाति जनसंख्या देखने को मिलती है। यहाँ पर कुल जनजाति जनसंख्या का लगभग 81.05% जो है वो निवास करता है। शारीरिक लक्षणों के आधार पर जो इन जनजातियों की शारीरिक विभिन्नता या शारीरिक लक्षण जो इसमें देखने को मिलते हैं, तो ये लगभग जो ऑस्ट्रेलाइट प्रजाति की जनजातियां होती हैं उनसे समानता रखते हैं या उनसे मिलते जुलती हुई जनजातियां होती हैं। ये हम तालिका से भी देख पा रहे हैं और इस तालिका के माध्यम से हम अध्ययन करते हैं।
हम मध्यवर्ती प्रदेश में जनजातियों के वितरण और उनकी क्षेत्र की बात करें तो तालिका से आपको स्पष्ट हो रहा होगा, उड़ीसा का जो गंजाम जिला है वहाँ पर सवारा, गड़ावा और बोंडो जनजाति निवास करती है। उड़ीसा की पहाड़ियों में जुआंग, खरिया, खोंड, भूमिज और भुइया जनजाति मिलती है। छोटा नागपुर के पठारी क्षेत्र पर मुंडा, संथाल, ओरांव, हॉस और बिरहोर जनजातियां निवास करती हैं। विंध्याचल की पहाड़ियों में हम देखें तो कटकारी, कोल और भील जो उत्तर पश्चिम में अरावली पहाड़ियों तक फैली हुई है। छत्तीसगढ़ का बस्तर जिला और उससे लगे आंध्र प्रदेश में हमें गोंड जनजाति निवास करती हुई मिलती है। ये गोंड जनजाति जो है गोंडवाना भूमि के आदिवासी होते हैं। फिर है सतपुड़िया सतपुड़ा पहाड़ियों के दोनों ओर और मैकाल पहाड़ियों के चारों ओर। इस क्षेत्र में कोरकू, अगारिया, प्रधान और बैगा जनजाति निवास करती है। फिर हम बस्तर क्षेत्र में देखें तो यहाँ पर प्रमुख जनजाति है वो मुड़िया और अबूझमार, ये दो जनजाति यहाँ पर प्रमुख रूप से निवास करती है।
फिर हम बात करते हैं छत्तीसगढ़ के लगभग 75 लाख, मतलब कुल जनसंख्या जो होगी उसमें लगभग 75 लाख जो है वो आदिवासी जनसंख्या देखने को यहाँ पर हमको मिलती है। और ये जो 75 लाख जनजाति जनसंख्या है वो कुल जनसंख्या का बत्तीस दशमलव चार शून्य प्रतिशत है। छत्तीसगढ़ में तो हमको लगभग सभी जिलों में जनजाति जनसंख्या देखने को मिलती है या जनजातियां निवास करती हैं, लेकिन प्रमुख रूप से यदि हम बात करें तो छत्तीसगढ़ का जो पूरा उत्तरी क्षेत्र है और दक्षिणी क्षेत्र, या हम ये कहें कि आपका बस्तर संभाग और सरगुजा संभाग के जो जिले हैं वहाँ पर सर्वाधिक संकेंद्रण देखने को मिलता है। इसके बाद इसके पश्चिमी क्षेत्र में मैकल पर्वत श्रेणी के सहारे सहारे भी जनसंख्या का अधिक जमाव है। तो प्रमुख रूप से यदि हम बात करें तो दंतेवाड़ा, जहाँ पर 78.8 परसेंट जनजातीय जनसंख्या रहती है। बस्तर की हम बात कर रहे हैं तो बस्तर में भी 66.5 परसेंट जनजातीय जन जनसंख्या है। फिर हम जशपुर में आ जाते हैं तो जशपुर में लगभग 65.4 परसेंट जनजाति जनसंख्या है। इसके बाद सरगुजा की हम बात करें तो यहाँ पर 56 परसेंट है और कोरिया में यदि हम आ जाते हैं तो 44 परसेंट। कोरबा जो जिला है यहाँ पर फोर्टी थ्री परसेंट हमको जनजाति जनसंख्या देखने को मिलती है और इन सभी के साथ साथ हमें नारायणपुर, बीजा जो आपका दक्षिणी क्षेत्र है यहाँ पर नारायणपुर, बीजापुर और कांकेर, यहाँ पर जो है वो जनजाति जनसंख्या का अधिक जमावड़ा या अधिक संकेंद्रण देखने को मिलता है। अब इन सब के अतिरिक्त हम आ, हमारे छत्तीसगढ़ में पांच विशेष पिछड़ी जनजातियां निवास करती हैं, जिसमें प्रमुख हैं आपके बैगा है, अबूझमाड़िया है, कमार है, बिरहोर है और पहाड़ी कोरवा। ये पांच पिछड़ी विशेष जनजातियां हैं और इन जनजातियों के अतिरिक्त अगारिया, भतरा, भैना, मुरिया, बिंझवार, है ना, हलबा, कमार और मुंडा, ये प्रमुख जनजातियां निवास करती हैं। गोंड जनजाति जो है वो छत्तीसगढ़ की सबसे प्रमुख जनजाति है। ये जनजाति सतपुड़ा पर्वतमाला से लेकर गोदावरी नदी तक के क्षेत्र में फैली हुई पाई जाती है और प्रारंभ में इनका, इनकी जो राजनैतिक शक्ति कहें या राजनैतिक जो प्रभुत्व था वो बहुत अधिक था और इन्हीं के नाम से ही जो मध्य युग में हम ये कहें कि गोंडवाना क्षेत्र जो है वो प्रसिद्ध हुआ है। ये अनुसूचित जनजातियां जो होती हैं इनकी अपनी अपनी बोली और रहन सहन होता है। इनका प्रकृति के साथ एक अटूट संबंध होता है और बहुत अच्छा सामंजस्य बिठा के रखते हैं ये प्रकृति के साथ। ये आ, साथ ही साथ हम देखेंगे कि नृत्य और आ, कला के, गीत संगीत के प्रेमी होते हैं और इनके जो भी कुछ आ, इनके घर में फेस्टिवल होगा, इनके समुदाय या समाज में किसी भी प्रकार का कोई पर्व या उत्सव होता है तो उसमें ये आवश्यक रूप से नृत्य और गीत संगीत का कार्यक्रम रखते हैं।
नृत्य और संगीत जो है वो इनके जीवन का ही महत्वपूर्ण हिस्सा हम कह सकते हैं, उसके बिना ये नहीं जी सकते। और इसके अतिरिक्त इनकी और एक बहुत कलात्मक विशेषता हम कह सकते हैं कि जो स्थानीय आधार पर जो सामग्रियाँ मिलती हैं उसके आधार पर ये विशेष प्रकार की जो कलात्मक वस्तुएँ हैं और वस्त्र जो हैं वो तैयार करते हैं, जो बहुत ही आकर्षक होते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात जो हम, जो आम आ, समाज की मुख्य धारा से जुड़े हुए व्यक्ति हैं, या हम ये कहें कि आ, बाकी जो मुख्य धारा से जुड़े हुए ऐसे व्यक्ति जो पूरी तरह से शिक्षित हैं और तकनीकी रूप से भी हम विज्ञान और तकनीक तकनीकी में भी बहुत अधिक निपुण हैं, उनमें ये बात हमें देखने को नहीं मिलती। इनके समाज में स्त्री और पुरुष दोनों को एक समान जो है वो अवसर प्रदान किया जाता है और घर के कार्य करने में भी इन दोनों की समान भागीदारी होती है, किसी को भी कम नहीं आंका जाता है। जितना आ, आ, जितना हम ये कह सकते हैं हिस्सा एक पुरुष का होगा उस परिवार या समाज में, उतनी ही भागीदारी जो है उस आ, उस परिवार या समाज की महिला की भी होती है। और यही कारण है कि यहाँ लिंगानुपात या आ, हम ये कहें कि उसकी असमानता, लिंग संबंधी जो असमानता है वो यहाँ पर हमें देखने को नहीं मिलती। और बल्कि हम ये कहें तो ज़्यादा सही होगा कि यहाँ पर पुरुषों की अपेक्षा कई बार महिलाओं की संख्या जो है वो अधिक होती है। तो इनके परिवार और समाज में, इस जनजातीय समाज में महिलाओं की जो एक समान भागीदारी या उन्हें समान अवसर जो प्रदान किया जाता है, ये हमें खुद भी एक, हम ये कह सकते हैं कि एक हमारे लिए शिक्षाप्रद है या हमारे लिए एक मोटिवेट करने वाली बात है कि हम भी अपने समाज में स्त्रियों या महिलाओं को उतना ही समान अवसर और उतना ही महत्व दें, उतनी ही वैल्यू अपने परिवार या समाज में दें। अब हम बात करते हैं इस जनजातीय समाज का जो दक्षिणी प्रदेश है, भारत के दक्षिणी दक्षिणी प्रदेश में जो जनजातियां निवास करती हैं वो प्रमुख रूप से कौन-कौन से राज्य में देखने को मिलती हैं। तो इसमें हम देखते हैं आंध्र प्रदेश है, कर्नाटक है और इसके साथ-साथ केरल राज्य और तमिलनाडु। यहाँ पर सबसे अधिक संकेंद्रण या जमाव जो है इस जनजातीय समाज का हमें मिलता है। अब आ, हम ये देखते हैं यहाँ पर लगभग छः दशमलव चार नौ प्रतिशत जो है वो जनजाति जनसंख्या देखने को मिलती है। और आ, यहाँ पर जो जनजातियाँ निवास करती हैं उसमें प्रमुख रूप से हम यदि बात करें यूराली है, कड्डार है, पनियान और नरूला, ये जो जनजातियाँ हैं इन्हें हम जो सबसे प्राचीनतम जनजाति या प्रजाति कहेंगे निग्रिटो, उसके ही वंशज ये जो है ये जनजातियाँ मानी जाती हैं। ये हम तालिका से भी देख पा रहे हैं और इस तालिका के माध्यम से हम अध्ययन करते हैं।
अब हम अनुसूचित जनजाति के दक्षिणी प्रदेश में इनका वितरण देखें तो यहाँ पर भी हम तालिका में देख रहे हैं कि आंध्र प्रदेश का जो आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी के पार ललाई और मल्लाई पहाड़ियाँ हैं, यहाँ पर चेंचू जनजाति निवास करती है। पश्चिमी घाट के सहारे दक्षिण कन्नड़, कुर्ग की पहाड़ियों के निचले ढाल वाले भाग में युरुवा और टोडा जनजाति मिलती है। वहीं वायनाड में हम देखें तो इरुला, चेंचू, पनियान और कुरुम्बा जनजातियाँ निवास करती हैं। कोचीन और ट्रावनकोर की पहाड़ी श्रेणियों से लेकर कन्याकुमारी तक का जो संपूर्ण पहाड़ी भाग है, वहाँ पर कड्डार, कन्निकर, मुथुवान, शोलिगा, मुराली, मालवदान, मालकुखान और मालपंतरम जनजातियाँ निवास करती हैं।
अब हम जनगणना के आधार पर बात करें तो भारत की जनगणना 1961 में जो जनगणना हुई उसमें आ, इनकी संख्या जो थी वो तीन करोड़ थी, जो 2001 में बढ़कर आठ दशमलव चार तीन करोड़ हो गई। आ, ये देश की जो कुल जनसंख्या है उसमें इस जनसंख्या का आठ दशमलव शून्य दो प्रतिशत जो है वो निवास कर रहा है और लगभग भारत में जितने भी समुदाय मिलते हैं उसमें तीन सौ चौवन प्रकार के जो समुदाय हैं वो इस अनुसूचित जनजाति के अंतर्गत शामिल किए जाते हैं। यदि हम जनगणना वर्षों के अनुसार देखें तो वर्ष 1941 की जनगणना में इस जनजाति जनसंख्या का लगभग दो दशमलव दो छः प्रतिशत था। फिर ये बढ़कर आपका 1961 में ये जनजातियों की जो जन जनसंख्या है वो लगभग तीन करोड़ हो गई और 2001 में बढ़कर ये आठ दशमलव चार तीन करोड़ हो गई। अब इनकी जो जनसंख्या है वो और इसलिए बढ़ रही है क्योंकि जो बहुत सी जनजातियाँ हैं और उन्हें इस अनुसूचित जनजाति में शामिल किया जा रहा है और इस जनजाति की जो प्राकृतिक वृद्धि दर है वो बहुत कम मिलती है हमें।